नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम है विशाल परिहार। अरुण सर, पुनीत सर भी यहाँ पर जुड़ रहे हैं, साथ में Team AVP करती है आपका स्वागत। 2021 स्टार्ट होने को है, है ना? कितना अच्छा रहेगा कि हम 2021 की जो भी प्लानिंग है वो हम पहले से ही करके चलें। वो सारे के सारे स्टूडेंट जिनका अब ग्रेजुएशन फाइनल ईयर होने वाला है या फिर जो फाइनल ईयर में आ रहे हैं और उन्होंने एक सपना देखा हुआ है कि 2021 में किसी भी Bank में अगर नौकरी निकलती है तो वो नौकरी मेरे नाम होनी चाहिए, तो उसकी प्लानिंग सारी चीज अगर पहले से हो तो बहुत अच्छी चीज होगी। और हम लोग इसी चीज को शुरुआत करने की पहल कर रहे हैं। Arun sir, Puneet sir, Vishal sir यानी Team AVP आपको बताएगी किस तरीके से हमारी प्लानिंग है और उस प्लानिंग में आप जुड़कर अपने सपने को पूरा करेंगे। पूरी प्रॉपर प्लानिंग के साथ हम लोग यहाँ मौजूद हैं। तो मैं आपको पुनीत सर के पास ले चलूंगा, है ना, डायरेक्टली। पुनीत सर आपको बताएंगे रीजनिंग में वो कैसे कैसे पढ़ाने वाले हैं, कब से स्टार्ट करके कब क्या एवरीथिंग, तो सब कुछ अभी रीजनिंग में पुनीत सर बताएंगे, फिर अरुण सर आएंगे एंड then फिर मैं यहाँ पर मौजूद हूँ, एट द एंड मैं आपको बताऊंगा। तो सारी की सारी प्लानिंग बड़े ध्यान से देखना दोस्तों, और उससे पहले एक बार सेशन को जरा शेयर मार दो। आपके पुनीत सर आपके चहेते सबसे बढ़िया शानदार तरीके से आपके सामने मौजूद होने वाले हैं। तो पुनीत सर के पास।
तो once again a very special good evening to all of you present here. स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से बैंकर्स में और एक बार फिर से Team AVP एक नए जोश के साथ, एक नई एनर्जी के साथ आपके सामने मौजूद है। तो जैसे कि विशाल सर ने अभी बताया कि नया साल शुरू होने वाला है और बच्चे बहुत ही एक्साइटेड हैं, बहुत सारे एग्जाम भी लगे हुए हैं, बहुत सारे एग्जाम लाइन अप है आपके। तो काफी जो नए बच्चे हैं बहुत ही क्यूरियस हैं कि सर 2021 शुरू होने वाला है और हम भी banking सेक्टर में एक जॉब, अ, पाना चाहते हैं, तो उसके लिए तैयारी कैसे करें। देखिए, जब भी आप कोई चीज शुरुआत करना चाहते हैं तो उसके लिए एक स्टार्टिंग जो नींव है वो बहुत मजबूत होनी जरूरी है। तो सबसे पहले मैं आपको यही बताने वाला हूं कि मैं आपके लिए रीजनिंग में कैसे आपको मदद करने वाला हूं और कैसे आपका बेसिक कॉन्सेप्ट स्ट्रांग करने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं आपको यहां क्लियर कर देता हूं कि एक बैच जो अभी आपको हम लोगों ने बताया था फोर्थ ऑफ जैन से शुरू हो रहा था, जो बेसिक बैच था, बेसिक, बेसिक बैच कंटिन्यू। जैसा कि आपने कहा, आपको बताया गया था 4 जनवरी से बेसिक बैच स्टार्ट होने वाला है, या जैसे कि ए टू जेड बैच भी हमने इसका नाम बताया था आपको। तो ये 4 जनवरी नेक्स्ट ईयर स्टार्ट होगा, लेकिन इसके लिए स्ट्रेटजीज की प्लानिंग, इसको किस तरीके से हम लोग एग्जीक्यूट करने वाले हैं, उन सब के बारे में डिटेल में इंफॉर्मेशन आपको ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जैन से ही हम लोग स्टार्ट कर देंगे। मतलब इसकी फर्स्ट क्लास, सबसे बड़ा रीजन, इसकी फर्स्ट क्लास ट्वेंटी, सॉरी दिसंबर, twenty ninth of December, first class इसकी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को करने का रीजन क्या है? देखिए, हम नहीं चाहते कि जितने भी बच्चे Team AVP पे भरोसा करते हैं उनको फीस ज्यादा पे करनी पड़े। आपकी थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को फीस बढ़ जाएगी, और ये डेफिनेटली है कि ये फीस बढ़ जाएगी आपकी। तो आप ट्वेंटी नाइन्थ को ही अगर बैच स्टार्ट करेंगे तो आपके सारे के सारे बच्चे जो पहले दिन ही आएँगे उन सबको कहीं ना कहीं पेमेंट इतनी ज्यादा नहीं करनी पड़ेगी जो बाद में आने वाले को करनी पड़ेगी। तो हमने कहा क्यों ना 4 जनवरी को ना स्टार्ट करके हम ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जैन से इसको, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर से इसको स्टार्ट कर दें, जिससे बच्चों का भी बेनिफिट हो पाए और उनको एक तरीके से हम कहें कि क्रिसमस गिफ्ट मिल जाए। तो जितने भी बच्चे यहाँ आने वाले हमारे साथ, जल्दी से जल्दी परचेस कर लीजिएगा, क्योंकि थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से आपकी फीस इंक्रीज हो जाएगी। अब ये तो हो गया प्री वाले बैच की बात कि इसमें किस तरीके से मैं पढ़ाने वाला हूं। इसमें मैं आपको हर टॉपिक का बिल्कुल जो बेस होता है ना, जीरो, जीरो से स्टार्ट करूंगा, क्योंकि 2021 आपका सपना है तो हमारे पास टाइम है। हम लोग हर चीज को डेप्थ में पढ़ेंगे, कॉन्सेप्चुअल पढ़ेंगे, उनके ऊपर एक्सरसाइज करेंगे और हर टॉपिक को डिटेल में पढ़ने वाले हम लोग। साथ ही साथ अगर आप मेंस की तैयारी कर रहे हैं तो 4 दिसंबर से, फोर्थ ऑफ दिसंबर, फोर्थ ऑफ जनवरी से मेंस का बैच आ रहा है और इसकी टाइमिंग है eight to nine, eight to nine P M. जो प्री का बैच है जिसको अभी मैं बता रहा था उसकी टाइमिंग है सेवन टू एट पीएम। तो ये इवनिंग में अगर आप प्री की तैयारी करना चाहते हैं तो प्री की तैयारी कीजिए। अगर आपकी प्री की तैयारी हो चुकी है, आप काफी लंबे समय से Team AVP के साथ जुड़े हुए हैं, तो मेंस की तैयारी के लिए 8 बजे से लेकर 9 बजे तक आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। Over to you Vishal sir, मेरी तरफ से सब चीजें क्लियर हैं।
सर सही है ऑडिबल? चलिए नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है बैंकर्स वे पर। जैसे कि देखिए बात चल रही थी कि 2021 की प्लानिंग, तो हम हमेशा एक बात को कहते हैं कि देखिए साल दर साल निकलते जा रहे हैं, हमें हर दिन ये अपने आप से पूछना चाहिए कि साल निकल रहा है, साल के साथ साथ हमारा दिन भी निकल रहा है, हमारी उम्र भी निकल रही है। एक सही उम्र जो है वो यही है आपकी। मैं कल भी बच्चों से यही कह रहा था कि हम लोग इस बात पे विचार ही नहीं करते, हम लोग साल और महीनों पे ही बात करते हैं। अगर हम थोड़ा दिनों पे भी ध्यान देने लगे कि यार सुबह शाम हो जाती है और हमने उस, उस पूरे दिन में क्या सीखा, तो हमें पता चलेगा कि यार हमने तो जो हमारा लक्ष्य है, जो हमारा गोल है, उसके कंपैरिजन में आज की मेहनत हमने थोड़ी सी कम करी। तो यही बताने का हमारा आप लोगों को प्रयास है कि आप एक सिस्टमेटिक वे से हमारे साथ जुड़िए और अपने 2021 में banking एग्जाम्स जो आपने लक्ष्य लिया है उसको पूरा कीजिए। क्योंकि देखिए 2020 भी आया, 2021 की शुरुआत होने वाली है, 22 भी आएगा, 23 भी आएगा। इतना लंबा ना सोच के अगर आप ये सोचें कि 2021 में जनवरी, फरवरी, मार्च, ये तीन महीने अगर मैं टारगेट करूं, इस तीन महीनों में अगर मैं फोकस करके तैयारी करूं, तो मेरा 2021 वाकई में बहुत अच्छा होगा। तो 2021 के लिए प्लान क्या किया, पहले तो मैं बता देता हूं कि क्या-क्या शुरू होने वाला है। देखिए साथियों, जैसा कि बहुत सारे प्री एग्जाम अभी खत्म होने वाले हैं, तो प्री एग्जाम्स बहुत सारे खत्म होने वाले हैं, तो मेंस एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। तो sbi का मेंस हो गया, ibps का मेंस हो गया, आरआरबी का। तो मेंस के मेरे दो बैच आपको देखने को मिल रहे होंगे। एक डीआई का मेंस का बैच है मेरा, जिसकी टाइमिंग साढ़े छह बजे, ये कोर्स मेरा लाइव, आप जाओगे मेरी प्रोफाइल पे आपको दिख जाएगा। एक मेरा अर्थमेटिक का बैच है, ये भी मेरा रात के आठ बजे। मैंने क्या किया है कि मेंस के दो बैच आपके लिए बनाए हैं, दो घंटे, क्योंकि एक घंटे में पॉसिबल नहीं है आपको सारा मेंस कवर करवा पाना। तो दो घंटे मेंस के बैच, बैच है डीआई का और अर्थमेटिक का। ये उन विद्यार्थियों के लिए है जो तैयारी कर रहे हैं ओनली ओनली मेंस एग्जाम, जिनके प्री एग्जाम्स अभी 31 दिसंबर और इवन 6 जनवरी के बाद खत्म हो जाएंगे। तो 6 जनवरी को आपका पेपर खत्म होगा, ये हम शुरू कर रहे हैं 4 जनवरी से, ठीक है। तो 4 जनवरी से शुरू कर रहे हैं, इसलिए शुरू कर रहे हैं 4 जनवरी से, दो दिन का जो आपको बीच में मार्जिन मिलेगा वो आप रिकॉर्डिंग देख के कवर कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया मेंस का, हमने खत्म कर दिया। अब बात करते हैं जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं, जिनका फाइनल ईयर है इस बार, जो अभी ग्रेजुएशन में आए हैं, जिनको banking में जाना है और एक बेसिक से हमारे साथ तैयारी करनी है। तो मैथ्स में मैंने क्या डिजाइन किया है, आपके लिए एक बैच डिजाइन किया है जिसका नाम है ए टू जेड बैच, ठीक है। इस बैच में ये तीन महीने का बैच है। ये बैच शुरू हो रहा है आप लोगों का, जैसे विशाल सर ने कहा चार जनवरी से क्लासेस शुरू होंगी और उनतीस तारीख को इसमें Counselling सेशन होगा, पूरा प्लानिंग आपको बताया जाएगा। तो चार जनवरी से हालांकि शुरू हो रहा है, बट उनतीस जनवरी को इसमें पहली क्लास भी है। बेसिक टू हाई है, मतलब पूरा बैच है। उनतीस जनवरी से लेकर ग्यारह अप्रैल तक ये बैच चलेगा, ग्यारह अप्रैल तक। मतलब बच्चे आप देख सकते हो पूरा पूरा जनवरी, पूरा फरवरी, पूरा मार्च और अप्रैल भी ग्यारह तक जा रहा है। तीन महीने का है। इसी बैच में कंप्लीट आपको डीआई मिलेगा, कंप्लीट अर्थमेटिक मिलेगा, इसी में आपको पीडीएफ के साथ नोट्स मिलेंगे, वैदिक मैथ्स आपको सिखाई जाएगी ताकि आप अपनी कैलकुलेशन की स्पीड को बूस्ट अप कर सकें। इस बैच का जो टाइमिंग होगा वो शाम के पांच बजे रखा गया है कि जो लोग शाम के पांच बजे अपना सुबह जॉब करते हैं या पार्ट टाइम जॉब करते हैं तो शाम को अपना आके तैयारी कर सकते हैं। जो लोग रात में करते हैं वो रिकॉर्डिंग इसकी मिल जाएगी, आपको रिकॉर्डिंग देख सकते हैं। तो कोशिश की जा रही है कि एक प्रॉपर बैच है। तीन महीने की अगर मैं बात कहूं तो तीन महीने, जैसा कि मैंने आपसे कहा कि साथियों जनवरी, फरवरी और मार्च, ये तीन महीने मेरा फोकस है आप लोगों से कि तीन महीने भाई जनवरी, फरवरी और मार्च, ये तीन महीने हैं। ये तीन महीने आप 5 पीएम टू 6 पीएम एक एक घंटा अगर रोज तैयारी करते हैं तो मुझे यकीन है कि इसके बाद एग्जाम आएगा बेटा sbi clerk. तो जैसे ही sbi clerk आ जाएगा आपको बहुत फायदा मिलेगा ये बेसिक बैच करने का तीन महीने। तो चलिए तीन महीने इसका उनतीस तारीख को Counselling सेशन है, उनतीस दिसंबर को इसका Counselling सेशन है। Counselling सेशन में बेसिकली क्या होगा कि आपको बताया जाएगा आगे का 2021 का प्लान क्या है, कौन-कौन सी अपकमिंग वैकेंसीज हो सकती हैं, कौन-कौन सी वैकेंसीज आप भर सकते हैं 2021 में। तो ये पूरा का पूरा प्लान है, एक बार मैं फिर से दिखा देता हूं और आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बेसिक टू हाई बैच है, कंप्लीट कोर्स है बिल्कुल, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो कवर नहीं होगा, सब कुछ कवर होगा बेसिक से लेकर हाई लेवल तक। तो मेरी तरफ से विशाल सर इतना ही, ओवर टू यू. और कोई सवाल अगर आपके हो तो कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर देना। Thank you so much.
चलो दोस्तों, यहाँ पर अभी अरुण सर ने और पुनीत सर ने यहाँ पर बता दिया बड़े अच्छे से, है ना, कि किस तरीके से वो मैथ्स पढ़ाएंगे, किस तरीके से रीजनिंग पढ़ाएंगे। मैंने आप लोगों के कमेंट भी देख रहा हूं तो हल्का सा कंफ्यूजन हो रहा है। 29 दिसंबर ना, एग्जैक्टली 29 दिसंबर, मैं जरा आपको यहाँ पर लिखकर बता देता हूं तो ताकि आपका कंफ्यूजन बिल्कुल एकदम दूर हो जाए। तो अभी जो क्लास, अभी हम लोगों ने कहा था जो बैच शुरू होगा वो हम लोगों ने कहा था 4 जनवरी से बैच शुरू होगा, है ना। हम लोगों ने ये बोला था 4 जनवरी 2021 से है जो कि बैच शुरू होगा। ये बैच बेसिक टू हाई, यही तो हम बात कर रहे हैं, इसी की ही क्लास अब 4 से ना होगा, एक और एडिशनल सेशन हमने ऐड करवा दिया है, तो वो एडिशनल सेशन 29 तारीख को है।
है ना। बेसिक टू हाई ये जो बैच था इसी का ही एडिशनल एक सेशन और है जो कि 29 तारीख को है। अब 29 तारीख को क्यों किया गया मैं ये भी बता देता हूं। 29 दिसंबर 2020 हम क्या करेंगे, 29 तारीख को Counselling सेशन है। ये Counselling सेशन में मैं क्या बताऊंगा, मैं का मतलब हम तीनों की जो क्लासेस हैं, तीनों के टाइमिंग के साथ साथ मैं हम लोग बताएंगे क्या। आप में से बहुत से बच्चे होंगे जो ऐसे होंगे जिन्होंने ग्रेजुएशन ना फाइनल ईयर में अभी होंगे इस साल फाइनल ईयर में। बहुत से ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका फाइनल ईयर 2021 में होगा, समझ रहे हो, यानी फाइनल ईयर में एक अंतर आएगा। आप में से बहुत से जो स्टूडेंट होंगे जिनका बैकग्राउंड ना कॉमर्स होगा, जिनका बैकग्राउंड मैथ्स होगा, जिनका बैकग्राउंड आर्ट्स होगा। तो डेफिनेटली आप जब हर एक बैकग्राउंड के स्टूडेंट होंगे तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में बहुत बड़े कंफ्यूजन होंगे कि सर मुझे मैथ्स नहीं आता। आप अरुण सर से पूछेंगे, सर आपको आपकी कैटेगरी के हिसाब से आपको बताएंगे कि आपको मेहनत कैसे कैसे क्या क्या करनी है। तो आपके पास एक परफेक्ट प्लानिंग होगी। जब आप यहां पर आओगे अपने हिसाब से चूज कर पाओगे कि किस कैटेगरी के आप स्टूडेंट हो और किस कैटेगरी के स्टूडेंट को कैसी तैयारी करनी चाहिए। 2021 में आपके पास कैसी कैसी अपॉर्चुनिटीज आएंगी, तो वो सारी की सारी अपॉर्चुनिटीज आपको यहीं पता चलेंगी। अभी मैं आपको बताता हूं जनवरी में क्या हो जाएगा, ibps का कैलेंडर रिलीज होगा, है ना, ibps का कैलेंडर रिलीज होगा। अब जब ibps का कैलेंडर रिलीज होता है तो इस कैलेंडर में बताया जाता है कि ibps के एग्जाम कब कब कैसे कैसे होंगे। एग्जाम्स कौन कौन से होते हैं मैं बता दूं आपको। उसमें सीधे तौर पर चार एग्जाम होते हैं जो बता दिए जाते हैं। ibps po कब होगा, ibps clerk कब होगा, दूसरा ibps rrb po कब होगा, ibps rrb clerk कब होगा, है ना। देखो एग्जाम में तो आपके एसओ का भी एग्जाम आएगा, sbi का भी एग्जाम आएगा, बट ये आपका रिलीज हो जाएगा। आप किस एग्जाम के लिए कितना कितना हद तक पहुंच पा रहे होंगे ये सब कुछ हम Counselling सेशन में कर रहे होंगे। ये बेनिफिट आपको मिलेगा। समझ गए? मुझे बोले जी सर समझ चुके हैं। तो जैसे आपको यहां पर दोस्तों रीजनिंग में पुनीत सर ने और मैथ्स में अरुण सर ने बताया है, सेम एज दोस्तों इंग्लिश का भी है। जैसे इंग्लिश भी बेसिक टू हाई है, इसका टाइम है दो बजे, इसकी भी पहली क्लास कब होगी, 29 तारीख को, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर। पहली क्लास ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को होगी। देन उसके बाद दूसरी क्लास चार चार तारीख को, फिर कंटिन्यू जैसे चल रही है वो चलेगी। तो पहली क्लास सबको ज्वाइन करनी है अकॉर्डिंग टू योर नीड, आपको प्रिपरेशन करनी है। हर एक स्टूडेंट की नीड अलग है, हर एक स्टूडेंट का बैकग्राउंड अलग है, तो अपने हिसाब से आपको वहां देखना है, वो हम लोग आपको बताएंगे। आप मुझे हमें बताना कि कैसे कैसे आपको तैयारी करनी है। तो ये आपने ध्यान रखना है। इंग्लिश का टाइम दो बजे है। बाकी ये तो देखो दोस्तों मेंस का टाइम है। मेंस की आपकी वो बच्चे जिन्होंने अभी clerk प्रीलिम्स दिया है, sbi का po प्रीलिम्स वो देकर आएंगे, ये उनके लिए तो उनकी तो टाइमिंग ग्यारह बजे और बारह बजे है, है ना।
11 बजे 12 बजे 11 बजे ऑब्जेक्टिव इंग्लिश पढ़ रहे होंगे 12 बजे डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश पढ़ रहे होंगे। डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश आपको मालूम है sbi po मेंस और ibps po मेंस में होती है। बाकी सब में जैसे ibps का एसओ हो या फिर clerk हो, क्लरिकल कोई एग्जाम हो, वहाँ डिस्क्रिप्टिव नहीं आती। तो ये अपने पास सिस्टमेटिक पूरा का पूरा तरीका है। और दूसरी बात, आप एडमिशन लेना ना दोस्तों, इसीलिए आप एडमिशन पहले ही ले लेना, क्योंकि 31 तारीख से फीस बढ़ रही है, जो कि इंफॉर्मेशन अभी पुनीत सर ने और अरुण सर ने आपको दी है। ये इंफॉर्मेशन दोस्तों ध्यान रखना। जैसे कि यहाँ पर है, ये फीस बढ़ रही है फ्रॉम थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर से ये फीस बढ़ रही है, तो ये फीस इससे पहले कि बढ़ जाए, अगर आपने प्लानिंग की हुई है तो you should take admission before thirty first. ज्यादा फीस किसको देना पसंद है? किसी को नहीं। डेफिनेटली न्यू ईयर है तो नई, नए जो प्राइस होंगे, प्राइस रिवाइज होते ही हैं, तो वो रिवाइज होंगे, और वो रिवाइज हो रहे हैं अगर, तो बेटर है पहले एडमिशन लेना। तो 1 ईयर सब्सक्रिप्शन लेना दोस्तों। क्लासेस कैसे लेंगे आप, ये मैं आपको बताता हूं। 1 ईयर सब्सक्रिप्शन कैसे लेंगे मैं ये आपको बताता हूं। देखो जरा, यहां से आ चलते हैं। आप क्या करेंगे, सब्सक्रिप्शन लेने के लिए इस ऐप को डाउनलोड करेंगे, Unacademy लर्निंग ऐप। क्लासेस सारी यहां पर ही होती है Unacademy प्लेटफॉर्म पर। दो तरीके से क्लासेस ले सकते हो। Number one, Unacademy learning app download करोगे आप, इंस्टॉल करोगे, इंस्टॉल हो गया। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप अपना गोल सेलेक्ट करेंगे। आपका गोल है bank एग्जाम, आप यहां पर चूज करेंगे bank. जैसे यूपीएससी सीएससी लिखा है, एसएससी एग्जाम्स लिखा है, फिर उसके नीचे bank एग्जाम्स लिखा होगा, आपको bank एग्जाम्स चूज करना है। जैसे आप bank एग्जाम चूज करोगे, गेट सब्सक्रिप्शन वाला पेज आ जाएगा, जहां पर आपके सामने सब्सक्रिप्शन में लिखा होगा 6 मंथ्स, 12 मंथ्स, 24 मंथ्स। आप ना 12 मंथ सब्सक्रिप्शन पे चूज करना, और ये अभी पुरानी फी है, 12 मंथ सब्सक्रिप्शन चूज करना, जिसकी फीस सिक्स थाउजेंड रुपीज वहां पर दिख रही होगी। तो यही 6000 फी जो दिख रही है, आपको यहां पर देखना है, इस पे टैप करना है, और जो ये छोटा सा लिखा हुआ है हैव अ रेफरल कोड, यहां पर कोड लगाना है। कोड दोस्तों Team AVP का है AVP10, आपको ये कोड लिखकर टैप करना है अप्लाई पर। आपने AVP10 लिखा, अप्लाई करेंगे तो वही फीस जो छह हजार रुपए ना दोस्तों, 10% ऑफ होकर आपकी क्या हो जाएगी, चौवन सौ रुपए हो जाएगी। चौवन सौ रुपए जैसी फी हो जाएगी। फिर आप इसे पेमेंट कर देना। तरीके कोई भी है, डेबिट क्रेडिट कार्ड, ईएमआई का भी ऑप्शन है, नो कॉस्ट ईएमआई आप उससे पे कर सकते हो। ये चौवन सौ रुपए फी है and it is for all, all, uh, subjects. किसी भी सब्जेक्ट में आप कोई भी, uh, वीडियो देख सकते हो, कितनी भी बार देख सकते हो, कोई लिमिटेशन नहीं, कंप्लीट 1 ईयर सब्सक्रिप्शन है। आपको हर तरीके की तैयारी करने को मिलेगी, प्रीलिम्स हो, मेंस हो, डिस्क्रिप्टिव हो, इंटरव्यू हो, हर तरीके का सजेशन हो, everything you will get to know. तो ये फी अभी है फिलहाल, मैं आपको ना एक बार दिखा देता हूं इस फी के बारे में और आपको दिखा देता हूं। वेबसाइट पे चलते हैं तो थोड़ा वेबसाइट पे भी ना आपको आइडिया मिल जाएगा। देखो, है ना, देखो आप लिखेंगे ये Unacademy डॉट कॉम आपने ओपन किया, ठीक है। ये बैंक एग्जाम ऑलरेडी मैंने चूज किया हुआ है, गेट सब्सक्रिप्शन करोगे आप, ये दिख रहा है आपको, subscription prices will be increased soon. Subscription prices क्या है, जल्दी ही बढ़ जाएँगे। तो फिलहाल अभी फी दोस्तों दी हुई है आपकी यहाँ पर सिक्स थाउजेंड रुपीज, और ये सब्सक्रिप्शन प्राइसेस ज्यादा हो सकते हैं, सेवन और एट नाइन कितनी भी हो सकती है ये मुझे नहीं मालूम है, बट डेफिनेटली सब्सक्रिप्शन प्राइसेस बढ़ जाएँगे। तो इससे पहले आप ले लेना सब्सक्रिप्शन अगर आपने प्लान किया हुआ है, है ना, क्योंकि दो महीने बाद अगर आप करते हो बेटर है कि दो महीने पहले से स्टार्ट कर लो। ये प्रिपरेशन है, उनतीस तारीख को क्लास होगी, पहली क्लास मेरी होगी दोपहर दो बजे, उसके बाद क्लास अरुण सर की होगी शाम पांच बजे, उसके बाद क्लास पुनीत सर की होगी शाम सात बजे। ये क्लासेस हैं और इन क्लासेस को आपको देखना है, अपनी Counselling करो, कैसे कैसे करके आपको पढ़ना है आगे, उस हिसाब से आप प्लानिंग करना, एवरीथिंग अब आपके सामने। दो हज़ार इक्कीस का प्लान पहले से करके चलो, प्लानिंग के साथ आगे बढ़ो। ऐसा नहीं करना है कि जैसा हर बार बहुत से स्टूडेंट के साथ हो जाता है कि अब वो तैयारी तब शुरू करते हैं जब नोटिफिकेशन आ जाता है, तब तैयारी नहीं होती है। तैयारी पहले से होती है, जब नोटिफिकेशन आ जाता है तब तो बस अब दौड़ना होता है, बट जब नोटिफिकेशन आएगा तब तैयारी करेंगे, दौड़ने के लिए वक्त ही नहीं मिलेगा, है ना। तो वो नहीं कभी सिचुएशन आने देनी है, पहले से दिमाग में रखा, हमने प्लान किया हुआ है, प्लान के साथ हम आगे बढ़ेंगे, ठीक है। बाकी मेरी शुभकामनाएँ दोस्तों आप सभी के साथ में। कैसे इसका सब्सक्रिप्शन लेना है मैंने ये भी बता दिया है, साथ के साथ उस कोड को जरूर लगाना AVP ten, ten percent off मिलेगा, हमें पता चलेगा, आप हमारा डेटा, हम आपका डेटा भी हमारे पास होगा, व्हाट्सएप ग्रुप पर आपको ऐड कर लेंगे, क्लास के सभी स्टूडेंट होंगे, तो ये सारे के सारे बेनिफिट वहां पर मिलते रहते हैं। खत्म करते हैं दोस्तों, बाकी कोई दिक्कत हो तो कॉमेंट बॉक्स में जरूर जरूर बताना। Bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत।